वेलकम एब्रिवन और देखिए मैं एक चेप्टर अब लिनियर एक्वेशन क्लास 10 का टू वेडियबल्स में यह लिकाया हूँ इसको थोड़ा सा आप देखेंगे मैं कुछ समझाने के कोशिस कर रहा हूँ आखिर डिफरेंस क्या है पहले ग्राफिकल मेथड भी बात करेंगे लेकिन इसके नेचर अफ जो सॉलिशन है नेचर अफ जो जिरोज है पैसे हम लोग यह नेचर अफ एक्वेशन है उसके बारे हम बात करेंगे तो थोड़ा सा आपको इसमें मैं दिखाना चाहता हूँ कि क् एक एक्वेशन है टू वेरियबल्स में तो उसमें टू वेरियबल्स होंगे एक्स वाई होंगे यू भी होंगे या जो भी वो वेरियबल्स किसी किस एक्वेशन में लेते हो यानि दो अलग अलग होंगे तो जदी कोई एक एक्वेशन है हम जदी बात करें इस तरह से जद 0 बात करेंगे इसी कर जदी दूसरा तो A2 X प्लस B2 Y प्लस C2 is equal to 0 बात करेंगे यहाँ X1 Y1 X1 Y1 नहीं होगा चुकिए variables दोनों में same रहेंगे लेकिन constant जदी जो है coefficients of X and Y अलग-अलग हो सकते है इस पर क्या करते हैं हम लोग ये nature को बात करते हैं जिसे तो हम लोगों को उसमें क्या-क्या मिलेगा सो देखते हैं तो जदी यहाँ पर देखें तो आप इस question को जदी आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देख रहें इस implies आप कर लेंगे यह X minus Y and यह then minus 2 is equal to 0 हो गया इसको जदी करेंगे आप तो यह भी आपका होगे X plus Y minus 10 is equal to 0 यहाँ जदी A1 की बात करें तो यहाँ 1 है यहाँ minus 1 है यहाँ C1 मतलब यहाँ minus 2 है यहाँ X यहाँ A2 जदी बात करें तो 1 है B2 जदी बात करें 1 है C2 है minus 10 यानि जदी A1 B1 करेंगे तो यह 1 A1 by A1 यह दूसरा है यह minus 1 by 1 minus 1 by 1 यह आपका minus 2 by 10 इसको जदी आप छोटा करेंगे तो यह हो जाएगा आपको minus 1 by 5 हम लोग इस पर बात करेंगे करके थोड़ा आप patience रखेंगे मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कुछ बहुत अच्छा रेजल्ट मैं आपको बताने वाला हूँ यह आपको जदी यहाँ पर करेंगे तो यह एक्स के जगा पर यहाँ पर इसको आप करेंगे x minus 2y minus 2 is equal to 0 इसको जदी करेंगे 2x minus 4y minus 4 is equal to 0 यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ 1 है यहाँ 2 है यह आपको 1 by 2 हो गया यहाँ पर यह minus 2 and minus 4 है minus 2 और minus 4 इसको जदी छोटा करेंगे simplest form में बात करेंगे यह हो गया आपका minus 1 by minus 4 याने 1 by 4 sorry 1 by 2 हो गया minus minus cancel हो गया 1 by 2 हो गया यहाँ पर और जदी c की बात करें यह minus 2 by फिर minus 4 यह भी आपका minus 2 by minus 4 है याने इसको जदी करेंगे तो यह भी 1 by 2 है यह हो गया आपका अब जदी बात करें इस पे तो इसको जदी आप करेंगे तो यह आपको हो गया x minus 3y minus 5 is equal to 0 तो इसको जदी आप करेंगे यह हो गया 5x-15y-3 is equal to 0 यहाँ पर जदी बात करें थी यह 1 by 5 यह हो गया minus 3 by 15 सीधे सीधे 1 by 5 हो गया और यह minus 3 that is 5 by 3 इस relation को जदी हम देखते हैं तो हम को क्या मिलें गें देखए यह इसकी जदी बात करें यहां हम देख रहे हैं यह और यह equal है, यानि A1 by A2 is equal to B1 by B2 and not equal to C1 by C2, यह हो गया, इससे आपको क्या फायदा हुआ, इतना से आप यह जान सकते हैं यहाँ पर, कि किन किन के solution, मतलब किसमें आप X और Y के value निकल सकता है और किसमें नहीं निकल सकता है, इसलिए यहाँ पर देख लिजी, इसमें C2, तो इसमें condition देखी यहाँ पर, और इसको जदिए आप compare करेंगे, तो देख रहें यहाँ यहाँ पर यह तीनों आपस में equal नहीं, यहाँ पर यह और यह equal है, और यह third जो है, यहाँ equal है, यह जो condition है, जो सुरू में ही, यह दोनों equal नहीं है, A1 by A2 not equal to B1 by B2, that means, यह क्या बात करें, देखे, A1 by A2 is equal to B1 by B2, is equal to C1 by C2, मतलब आपस में यह तीनों है, देखे, यहाँ पर दो ही में हमारा काम चल जाएगा, इसका ज़रूरत नहीं है, चुकि यहाँ पर not equal हो गया, जब यह दोनों equal हो गया, तब हम third की भी बात करेंगे, third में देखे, इसमें equal है, इसमें नहीं है, तो जदी इसमें equal है, मतलब A1 by A2, B1 by B2, is equal to C1 by C2, तब क्या होगा, इस स्थिति में हाँ, infinite solutions होगा, मतलब बहुत solutions होगे, X और Y तो बहुत सारे values होगे, जो दोनों equation को satisfy करेंगे, third की जदी बात करें हम, A1 by A2 is equal to B1 by B2, but not equal to C1 by C2, मतलब constant का ratio की यह ब equation Y का नहीं होगा, जो की दोनो equation को satisfy करेंगे, अब इस स्थिति में आप कैसे करेंगे, इसमें क्या क्या term आएगा हमारा, इसमें आएगा देखिए, आपको कुछ graph अब जदी बात करें हम, ठीक है, अब graph की बात करेंगे, जदी इसका जदी आप graph plot करेंगे, तो चुकि unique solution है, इसलिए जदी X और Y axis की आप बात करेंगे ना, यह दोनो जो graph आप फिचेंगे, यह कोई एक point पर intersect करेंगा, single point पर यह intersect करेंगा, इसकी जदी बात करेंगे, चुकि infinite melee solutions है, याने एक ही line दोनों के draw करेंगे, तो एक के उपर दूसरा line coincide कर जाएगा, same line बनेगा आपको, जा graph भी इसमें आप समझ लेंगे, अब जदी बात करेंगे यहाँ पर, तो कुछ-कुछ terms हैं, उसको आपको जानना होगा, consistent और inconsistent, consistent कहने को मतलब जदी यहाँ पर, देखी, यहाँ पर क्या होगा, कि जदी दोनों में, मतलब यह जिसे एक pair of equation मनता है, एक pair of equation मनता है, एक pair of equation मन या तो यह unique solution वाला रहेगा, या फिर आपका infinite value solution, तो इस तरह के जो equation होगे, तब हम कहेंगे, यह consistent है, और जिसका कोई solution नहीं निकलेगा, तो यह दोनों जो है, यह क्या है, inconsistent है equations, यह हो गया, दूसरा है, simultaneous की बात करेंगे, तो same चीज है, यह दोनों जैसे equation है, जिसमें आपस में और यह pair आपस में क्या कर रहे है, simultaneous pair of system कहलाता है, तो यह जो है, मेरा बताने का यह कारण था, कि आप इसको देख के जानेगे, आप रही बात इसका, तो देखेंगे, हम लोग जब आप graph plot करेंगे, तो एक एक करके देखेंगे, यह basic fundamentals मेरा बताने का यही कारण थ कि आप इसको देख के जान सकते हैं, इसके बाद हम लोग question पर चलेंगे, thank you so much.